अस्सलाम all of you, welcome back to my YouTube channel. आज हम आपको पाकिस्तानी इंडस्ट्री के कुछ मशहूर अदाकारों की पुरानी और नई तस्वीर दिखाएंगे। पाकिस्तान इंडस्ट्री में आने के लिए टैलेंट की बहुत ज़रूरत होती है, लेकिन उसके साथ साथ इंसान की शक्ल और ड्रेसिंग भी बहुत मैटर करती है, जिससे वो बहुत खूबसूरत लगे। सबसे पहले हमारे पास आती हैं आयशा उमर। आयशा उमर भी पहले भी खूबसूरत थी, लेकिन वक्त के साथ साथ उन्होंने अपने आप को बहुत ग्रूम किया। उन्होंने अपने आप को इस हद तक ग्रूम कर लिया कि वो अब बहुत एलिगेंट लगती हैं। और इस बात से भी मना नहीं किया जा सकता कि उन्होंने भी बहुत सर्जरी करवाई हैं। अब आयशा ने अपने आप को इस हद तक ग्रूम कर लिया है कि उन्होंने पाकिस्तानी इंडस्ट्री में बहुत शोहरत और नाम कमाया है। और दूसरे नंबर पर हमारे पास आती हैं सबा कमर। सबा कमर ने भी बहुत स्ट्रगल की है अपनी ज़िंदगी में और इस पाकिस्तानी इंडस्ट्री में बहुत नाम और शोहरत हासिल की है। सबा कमर ने भी अपने आप को बहुत ज़्यादा ग्रूम किया है और अब पाकिस्तान की टॉप खूबसूरत हीरोइंस में गिनी जाती हैं। हर इंसान को वक्त के साथ ग्रूम होना पड़ता है। तीसरे नंबर पे हमारे पास आती है mehwishhayat। Mehwish Hayat के बारे में सुनने में आता है कि उन्होंने अपने फेस के लिए बहुत ज़्यादा सर्जरी करवाई है। महविश की बिफ़ोर और आफ्टर तस्वीर में देखा जा सकता है कि उन्होंने भी इस इंडस्ट्री में कामयाबी हासिल करने के लिए अपने आप को बहुत ज़्यादा ग्रूम किया है और वो आज पाकिस्तान इंडस्ट्री की टॉप हीरोइंस में गिनी जाती हैं। और अब हमारे पास आती हैं निदा यासर। निदा की पुरानी और नई तस्वीर में बहुत ज़्यादा फ़र्क नज़र आता है। निदा ने भी अपने आप को ग्रूम करने के लिए हर हद तक और अब नई तस्वीर को देखा जाए तो निदा यासर अपने आप को इस हद तक ग्रूम कर चुकी हैं कि वो अब बहुत खूबसूरत और एलिगेंट नज़र आती हैं। उसके बाद हमारे पास आती है युमना ज़ैदी। युमना ज़ैदी पहले से ही बहुत खूबसूरत और इनोसेंट फेस की मालिक हैं। युमना ज़ैदी ने भी अपने आप को बहुत हद तक ग्रूम किया है और बहुत सी छोटी सी उम्र में इन्होंने पाकिस्तानी इंडस्ट्री में बहुत शोहरत हासिल की है और बहुत बड़े बड़े एक्टर्स के साथ काम किया है। आयज़ा खान की पुरानी और नई तस्वीर में ज़्यादा फ़र्क नहीं नज़र आता। वो पहले ही बहुत खूबसूरत थी, लेकिन वक्त के साथ साथ उन्होंने अपने आप को बहुत ज़्यादा ग्रूम किया, जैसा कि ड्रेसिंग और फेस बहुत मैटर करता है। और उन्होंने अपने आप को इस हद तक ग्रूम कर लिया है कि वो पाकिस्तान की टॉप खूबसूरत हीरोइंस में काउंट की जाती। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।